हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए व्हाट्सएप को आप उंगली से दबा के रखिए तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है। ऐप इन्फो पर टैप करना है या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है, ठीक है ना। तो आपका जो है ना ये ऐप इन्फो पर टैप करेंगे तो आपका ये व्हाट्सएप का ऐप इन्फो का पेज आएगा। इसमें आपको स्टोरेज यूजेस पे टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहले तो आपको ये क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा क्लियर ऐप डेटा का, इसे आपको ओके कर देना है। आपका ये डेटा के सामने वाला डेटा ये भी जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लेकर आएगा। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट करना है। अगर व्हाट्सएप अपडेट नहीं है तो इसे अपडेट कर लीजिए। कैसे करेंगे, देखिए मोबाइल फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करेंगे ना, इसमें आपको सबसे ऊपर की साइड में यहाँ पे सर्च बार पे टैप करना है और यहाँ पे सर्च बार में व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है, ठीक है। आपका ये व्हाट्सएप आएगा। व्हाट्सएप के सामने अगर यहाँ ओपन की जगह अगर अपडेट लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे अपडेट पर टैप करके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है। दोस्तों होता क्या है कि अगर हमारा व्हाट्सएप अपडेट नहीं रहता है ना तो इससे हमारे व्हाट्सएप के अंदर कुछ छोटी मोटी कमियाँ आने लगती है, तो इसलिए आपको अपने व्हाट्सएप को अपडेट करके जरूर रखना है, ठीक है। अगला काम करना यह है कि मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज आएगा ये वाला। इसमें आपको बीच वाला बटन रीस्टार्ट की तरफ सरका देना है। इससे आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये एक ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset का। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। आपको नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call है स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं। इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call है स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।